राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र सर्वप्रथम राष्ट्र से ही हम।
भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता सैयद जफर इस्लाम ने भाजपा मुख्यालय नई दिल्ली में संवाददाता सम्मेलन को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि अमृतकाल के समय में देश की जनता में बहुत उत्साह है, क्योंकि देश आगे बढ़ रहा है, देश की अर्थव्यवस्था आगे बढ़ रही है। इसके साथ ही उन्होंने चंद्रयान तीन की सफलता का उल्लेख किया और कहा कि दुनिया में इसकी चर्चा हो रही है। उन्होंने कहा कि बीते नौ सालों में पीएम मोदी द्वारा लिए गए फैसलों के कारण देश की अर्थव्यवस्था मजबूत स्थिति में है।
अमृत काल के समय में जाहिर है देश की जनता को बहुत उत्साह है और क्यों ना हो, जब देश आगे बढ़ रहा हो, देश की अर्थव्यवस्था आगे बढ़ रही हो और साथ ही और भी देश की जनता गर्वान्वित महसूस करती है जब उस मुल्क ने जिसने हम पर राज किया है सालों साल तक, उसकी अर्थव्यवस्था को पछाड़ के हम अगर पांचवीं स्थान प्राप्त करते हैं तो जाहिर है देश की जनता को बहुत बहुत गर्व होगा और गर्वान्वित महसूस करेगी, खासकर जब अमृत काल का समय चल रहा है। आज जब देखते हैं कि देश की अर्थव्यवस्था को, तो देश की अर्थव्यवस्था और भारत ऐसा लगता है सिनोनिम है। चाहे दुनिया में किसी कोने में भी चले जाइए तो वहां आज दो ही बातें हो रही हैं। भारत ने चंद्रयान की जो सफलता है भारत का, उसके बारे में पूरे दुनिया में चर्चा है और दूसरी भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में बहुत चर्चा है। हमने देखा है कि पिछले कुछ सालों में हमारी सरकार आज साढ़े नौ साल से है, पूरे कार्यकाल में हमने बहुत अच्छे फैसले लिए, बहुत कड़वे फैसले लिए, लेकिन हमें बहुत कठिनाइयों का भी सामना करना पड़ा। ऐसे हालात आए जैसे कोविड हो, महामारी जैसे हालात आए, जब लॉकडाउन हुआ, इकोनॉमिक एक्टिविटी बिल्कुल पूरे दुनिया में बंद हो गई, हिंदुस्तान में भी बिल्कुल खत्म हो गई थी। और फिर यूक्रेन क्राइसिस हुआ जहां सप्लाई चेन बिल्कुल बंद हो गया, डिसरप्ट हो गया था, वो उसकी वजह से हर चीज में तकलीफ आई। ये दोनों कठिनाइयों के बावजूद भी आज जो भी फैसले लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पिछले नौ साढ़े नौ साल में, आज देश की अर्थव्यवस्था बहुत मजबूत है। मजबूत ही नहीं, बहुत तेजी से जो है अर्थव्यवस्था जो है दौड़ रही है, जो उन्होंने बड़े बड़े फैसले लिए हैं, लेकिन अर्थव्यवस्था को मजबूत और देश की जनता को मजबूत, देश की जनता की आमदनी ज्यादा हो, उसकी उसकी चिंता करते हुए जो है आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने अच्छे और कड़वे फैसले लिए। आज इसको कई लोग कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है, मोदी नॉमिक्स के बारे में बात करते हैं। जब हमारी सरकार आई तो बहुत सारे चैलेंजेस थे, बहुत एक नहीं अनेक चैलेंजेस थे। ऐसे समय में आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जो नौ साल के कार्यकाल में अच्छे फैसले लिए और उस अच्छे फैसले का आज नतीजा है कि देश की अर्थव्यवस्था बहुत ही मजबूत इकोनॉमी बनी है और मजबूत ही नहीं, दुनिया की सबसे बेहतरीन इकोनॉमी इमर्जिंग इकोनॉमीज में से है और तेजी से दौड़ रही है। देखिए, हमारा देश जो है वेलफेयर स्टेट है, कैपिटलिस्ट स्टेट नहीं है। जब वेलफेयर स्टेट की बात होती है तो सरकार की बड़ी जिम्मेदारी होती है कि वो आम नागरिक की चिंता करे और हमने आम नागरिक की चिंता की। प्रधानमंत्री जी ने डे वन में जब सरकार हमारी 2014 में आई थी तो उन्होंने कहा था कि हमारा सबसे बड़ा दायित्व है कि हम एक आम नागरिक जो सबसे गरीब नागरिक है उसके दामन को, उसके हाथ को थामे और उसको मजबूत करें। और हमने वो पिछले नौ साल में जो 313 वेलफेयर स्कीम चलाई प्रधानमंत्री की, उसके अंतर्गत चाहे वो छत देने के, जिसके पास छत नहीं था छत दिया, जिसके पास बिजली कनेक्शन नहीं था बिजली कनेक्शन दिया, जिसको राशन चाहिए राशन दिया, सड़कें बनवाई, रोड बनवाई, इंफ्रास्ट्रक्चर, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर गांव में बनवाया, हर तरह की वो सुविधाएं देने की कोशिश की, चाहे आयुष्मान भारत जैसी स्कीमें लाई जो कि अगेन दुनिया के बहुत इंस्टीट्यूशन आयुष्मान भारत जैसी स्कीम का कोई एक टेम्पलेट की तरह देख रहे हैं, एक, एक रिसर्च पेपर की तरह देख रहे हैं। तो बहुत सारी सुविधाएं देने की कोशिश की जो हमारी सरकार ने, इसलिए कि हमारा लक्ष्य था आदरणीय प्रधानमंत्री जी का कि हमें देश को आगे करना है, देशवासियों को आगे करना है। इसलिए जी ट्वेंटी जैसे यहाँ बड़े बड़े इवेंट हो रहे हैं, दुनिया के बड़े से बड़े लीडर आज देश में आ रहे हैं। ये भी अपने आप में बहुत बड़े गर्वान्वित करने वाली बात है कि देश की जनता को कि आज हमारे देश में ऐसे इवेंट भी हो रहे हैं जिसके सपने में हम लोग नहीं सोचा करते थे। और देश के बारे में, देश की लीडरशिप के बारे में दुनिया जानती है कि उन्होंने अच्छे फैसले लिए और जो फैसले लिए देश के हित में और देशवासियों के हित में।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम।
से ही हम।